हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं An Helping को। तो फ्रेंड्स, An Helping में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं फ्रेंड्स कि जैसे कि आप लोग मैप यानी कि जो भी है नक्शा जिसको बोला जाता है, नक्शा कैसे अपने घर मंगवाएंगे, ठीक है। ऑर्डर कीजिएगा और घर पे आपको पोस्ट ऑफिस के द्वारा घर पे आ जाएगा। हम पूरा के पूरा प्रोसेस बताएंगे कैसे आता है, कैसे ऑनलाइन करना है, कब आपको कितने दिन में पहुंच जाएगा, सारा कुछ इस वीडियो में आपको कवर करने वाले हैं। क्योंकि हमने लाइव आपको एक डेमो पहले मंगा चुके हैं, जो कि हमने एक मैप अपने जो गांव का है उसका जो कि नक्शा मंगवा ली है, ठीक है। और उसके बाद हम आपको वीडियो बत, बता रहे हैं, क्योंकि पहले बहुत सारे ऐसे होते थे जो कि पेमेंट कर जाता था लेकिन आपको नक्शा घर पे आता नहीं था। लेकिन अब ये जो पोर्टल शुरू किया गया है उसके परफेक्ट आपको सात से आठ दिन के अंदर में आपको नक्शा घर पे आ जाएगा बाई पोस्ट, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं और चलते हैं अपने स्क्रीन पर। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे चले आना है। जैसे ही इस वेबसाइट पे आइएगा तो फ्रेंड्स आपको इस प्रकार से डैशबोर्ड मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स बता दें कि हम इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दिए हैं, डायरेक्ट यहाँ से जंप कर सकते हैं, या फिर आप हमारे An Helping dot com पर आकर यहाँ पे अपडेट वाले सेक्शन पे यहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। अभी फ़िलहाल नहीं मिलेगा क्योंकि जैसे ही ये वीडियो अपलोड हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे एक पोस्ट आपको मिल जाएगा इसके रिगार्डिंग कि आपको कैसे कैसे अप्लाई करना है। अगर पोस्ट के माध्यम से समझना चाहते हैं तो आपको पोस्ट के माध्यम से भी यहाँ पे मिल जाएगा। अगर वीडियो के माध्यम से समझना चाहते हैं तो ये वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम बता दें कि सबसे पहले पूछा जा रहा है कि एरिया टाइप, तो एरिया टाइप में आप लोग रूरल रख लीजिएगा क्योंकि गांव एरिया से आप बिलोंग कर देंगे तो यहाँ पे रूरल रखिएगा, ठीक है। अगर जैसे ही आप यहाँ पे आ, उसके बाद पूछा जा रहा है टाइप मैप टाइप, ठीक है। तो यहाँ पे मैप टाइप में सी एस करिएगा। तो सी एस का फ्रेंड्स हम बता दें सी एस का मतलब क्या होता है और आर एस का मतलब क्या होता है और सी के का मतलब क्या होता है। ऐसे मोटा मोटी हम बता रहे हैं क्योंकि इसके बारे में अगर बनाया जाए तो वीडियो तो एक फुल वीडियो बन जा सकता है, ठीक है। तो हम बता दें कि सी एस का मतलब होता है, यहाँ पे सी एस का मतलब है कंडक्टेड सर्वे, यानी कि आपको कंडक्टर सर्वे का मतलब होता है कि आप 1800 सर्वे जो इकसठ और बासठ में जो सर्वे हुआ था उन्नीस सौ इकसठ बासठ में, तो फ्रेंड्स उससे पहले का जो अगर मैप मंगवाना चाहते हैं यानी कि नक्शा मंगवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सी एस सेलेक्ट रखना होगा, ठीक है। अगर आप आर एस सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे रीजनल सर्वे यानी कि जो उन्नीस सौ इकसठ उन्नीस सौ इकसठ और उन्नीस सौ बासठ में जो सर्वे हुआ है उसके उस समय जो मैप तैयार हुआ था यानी कि उस समय जो नक्शा तैयार हुआ था वो चाहिए, तो वो आपको रीजनल सर्वे मतलब आर एस करना होगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे सी के लिखा हुआ है, तो सी के मतलब चकलाबंदी होता है। तो चकलाबंदी में फ्रेंड्स हम बता दें कि ये भी सर्वे उन्नीस सौ बासठ तिरसठ के बाद ही का है, लेकिन चकलाबंदी सब गांव का नहीं हुआ था, कुछ कुछ एरिया में जो कि चकलाबंदी हुआ था। अगर इसके बारे में आपको कैसे पता करना है तो आपको करना क्या होगा कि अपने कर्मचारी से पता करना होगा कि ये हम लोग का जो एरिया आता है वो चकलाबंदी में आता है कि आपको आर एस में आता है, ठीक है। तो अभी फिलहाल आपको आर एस सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आर एस सेलेक्ट करके आगे बढ़ेंगे। उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट पूछा जा रहा है तो जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद थाना पूछा जा रहा है तो यहाँ पे थाना डाल देना है, वो थाना नहीं डालना है फ्रेंड्स। यहाँ पे होता क्या है कि थाना एक अलग, जब सर्वे हुआ था तो अलग एक थाना बनाया गया था ज़मीन के लिए, तो उसमें जो ड्रैगन रोज ऐसे ही कीजिएगा तो यहाँ पे दिख जाएगा, तो वो नज़दीकी जो होगा उसको सेलेक्ट करिएगा। उसके बाद यहाँ पे मौजा और वार्ड पूछा जा रहा है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे थाना नंबर के साथ गाँव का नाम दिया गया है। गांव का नाम बता दें कि जैसे कि किसी किसी गांव का कि गलत चढ़ गया है, थोड़ा सा स्पेलिंग वगैरह गलत है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, वहां पे आपको ढंग से देखिएगा मिल जाएगा। और उससे कंफर्म नहीं हो रहा है तो आप थाना नंबर से कंफर्म कर लीजिएगा। जैसे कि मेरे केस में हम मंसूरपुर का निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे मंसूरपुर का थाना नंबर चार है, तो हम देख लेंगे कि मंसूरपुर का थाना नंबर देखिए यहाँ पे मिल गया, यहाँ पे मंसूरपुर, ठीक है, ये तो सही लिखा हुआ है। और उसके बाद यहाँ पे थाना नंबर चार भी लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स हम बता दें कि इस पर अब उसके बाद मैप सर्च पे क्लिक करेंगे। जैसे ही मैप सेलेक्ट पे सेलेक्ट पर क्लिक कीजिएगा तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि यहाँ पे जो भी आपने यहाँ पे देखा है, अगर जैसे ही आप यहाँ पे व्यू मैप क्लिक कीजिएगा, ई जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे नीचे एक मैप शो होगा छोटा सा, जो कि आपको कंफर्म करना है कि यही मैप है। ऐसे बड़ा सा साइज में नहीं दिखेगा लेकिन थोड़ा सा छोटा सा दिख जाएगा कि हाँ ऐसा ही मैप अपना गांव का है, तो ऑर्डर कर सकते हैं। देख पा रहे हैं कि ये मंसूरपुर का है, यहाँ पे शो हो रहा है। तो अब हम क्या करेंगे कि नीचे यहाँ पे ऐड टू कार्ट पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे सिलेक्शन करके ऐड टू कार्ट पे ये जो सेलेक्ट है इस पर क्लिक करके यहाँ पे ऐड टू कार्ट पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही ऐड टू कार्ट पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे अपने कार्ड में एक जो कि ऑर्डर जो है इसको प्रोसीड करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे हम प्रोसीड क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे ऑर्डर डिटेल्स देना है कि आपका कहाँ पे डिलीवरी होगा, क्या है, और यहाँ पे प्राइस वगैरह भी सारा कुछ यहाँ पे लिखा गया है। देखिए यहाँ पे ये जो ओरिजिनल सीट है, जो चार्ट है, जो कि मैप का यानी कि नक्शा का जो चार्ज है वो अमूमन डेढ़ सौ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो चार्ज लिया जा रहा है वो है कंटेनर चार्ज, यानी कि जो पैकिंग होगा फ्रेंड्स हम बता दें जो एक रोल में पैक होके आता है वो मेरे पास अभी अभी फ्रेंड्स वहाँ पे चल दिया है मेरा ऑर्डर, तो वो मेरे पास आ जाएगा। तो हमने देखा है कि रोल में पैक होता है तो उसका कंटेनर चार्ज यहाँ पे पैंतीस रुपये रखा गया है। और पोस्ट चार्ज जो कि डिलीवरी जो आएगा यहाँ पे उसका जो चार्ज है वो सौ रुपया रखा गया है। तो टोटल आपको दो सौ पचासी रुपया यहाँ पे लगेगा। फ्रेंड्स हम बता दें कि अगर आप एक नक्शा करते हैं फिर भी आपको इतना ही लगेगा, अगर चार पांच नक्शा एक बार करते हैं तो फ्रेंड्स आपको डेढ़ सौ रुपया लगेगा। और ये जो पैंतीस रुपया है, एक सौ पैंतीस रुपया आपको चार्ज है, वो एक सौ पैंतीस रुपया ही लगेगा। तो फ्रेंड्स बता दें कि अगर क्वांटिटी में करते हैं तो आपको बेनिफिट है, अगर एक सिंगल करते हैं तो आपको थोड़ा सा महंगा पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे डिटेल डाल देते हैं।
यहाँ पे फ्रेंड्स हम बता दें कि एड्रेस में आपको ज़रूर से ज़रूर अपने फादर्स का नाम डालना है, क्योंकि जब पहुँचाने आता है आपको पोस्ट ऑफिस वाला तो आपको नहीं पहचानता है, तो इसके लिए वहाँ पे वो वापस भी कर सकता है। अब उसके बाद यहाँ पे एड्रेस लिखना है, जैसे हम डाल रहे हैं फ्रेंड्स वैसे डाल सकते हैं आप, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे पूछा जा रहा है एक मोबाइल नंबर दे दीजिएगा, क्योंकि वो अगर आपका पार्सल डिलीवरी करने में दिक्कत होगा तो यहाँ पे आपको कॉल कर लिया जाएगा। अब यहाँ पे पिन कोड डाला जा रहा है, पिन कोड मांगा जा रहा है, तो अपने एरिया जो भी पिन कोड है वो डाल दीजिएगा। उसके बाद चेकआउट पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही चेकआउट पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे पे करने के लिए ऑप्शन खुलकर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो कि नेट बैंकिंग से कीजिएगा तो फ्रेंड्स जल्दी से जल्दी सिक्योर हो जाएगा, जल्दी पेमेंट हो जाता है। और नहीं तो डेबिट कार्ड या भी कोई भी अगर कार्ड से करते हैं तो आपको अगर पेमेंट फंसता है तो 24 घंटा आपको रुकना है, ना कि आपको दोबारा पेमेंट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे पे नाउ पे हम क्लिक करेंगे। पे नाउ पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो फ्रेंड्स ये एच डी एफ सी का जो पेमेंट गेटवे है यहाँ पे खुलकर आ जाएगा। अब आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, देख पा रहे हैं कि यहाँ पे नेट बैंकिंग है, सारा कुछ नेट बैंकिंग है और डेबिट कार्ड भी है। तो यूपीआई वगैरह नहीं दिया गया है, इसको देना चाहिए था, ठीक है। और यहाँ पे हम नेट बैंकिंग पर सेलेक्ट कर लेंगे और नेट बैंकिंग में सिर्फ दो नेट बैंकिंग का बैंक दिया गया है, जैसे एयरटेल पेमेंट बैंक और आईडीबीआई क्रॉप नेट बैंकिंग, ठीक है। तो यहाँ पे हम एयरटेल नेट बैंकिंग पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स पूछा जा रहा है कि ओटीपी, तो यहाँ पे ओटीपी डालेंगे। ओटीपी डालने के बाद ऑटोमेटिक ये रिडायरेक्ट करेगा, कहेगा कि पिन डालिए। फ्रेंड्स देख पा रहे हैं कि मेरे अकाउंट में अभी दस रुपया है, इस वजह से इसको हम पेमेंट नहीं कर पाएंगे। जैसे ही आपके पास पेमेंट आ जाएगा तो फ्रेंड्स हम बता दें कि आपको एक रिसीव यहाँ पे जनरेट होगा। उस रिसीव को आपको करना क्या है कि यहाँ वहाँ पे आपको रख लेना है फ्रेंड्स, ठीक है। जैसे ही पेमेंट होने के बाद फ्रेंड्स एक रिसिप्ट जनरेट होगा, उसको रख लीजिएगा। और फ्रेंड्स हम बता दें कि जैसे कि आपको पोस्ट ऑफिस से ट्रैक नंबर और साथ में आपको सारा कुछ उसी समय मैसेज आ जाएगा। हम स्क्रीन पे जो कि आपको शो कर रहे हैं, देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से आपका ट्रैक नंबर आएगा। देखिए ये जो आपको एक मैसेज आएगा आर्टिकल नंबर करके, ठीक है, आर्टिकल नंबर करके यहाँ पे मैसेज आएगा और यहाँ पे आपको लिंक दिया जाएगा और वहाँ पे सब सारा कुछ बताया जाएगा कि अभी आपका डिलीवरी जो है कहाँ पे पेंडिंग है या फिर कहाँ के लिए पोस्ट कर दिया गया है, सारा कुछ अपडेट आपको मैसेज के थ्रू मिलता रहेगा। तो आप देख पा रहे हैं मेरे स्क्रीन पे अभी पटना पीएच में मेरा जो कि फंसा हुआ है, जो कि अब वहाँ से चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो कि पोस्ट ऑफिस का ट्रैक नंबर भी दिया गया है। अगर पोस्ट ऑफिस के ट्रैक नंबर से ट्रैक करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखेंगे post office track number, post office tracking. यहाँ पे देख पा रहे हैं पोस्ट ऑफिस ट्रैकिंग पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे हम अपना नंबर को डालेंगे।
जो कि आपको मैसेज में आया होगा। देखिए यहाँ पे जो आपका नंबर आया होगा पोस्ट ऑफिस का, वो यहाँ पे नंबर डालिएगा। उसके बाद यहाँ पे सर्च कर लेंगे। तो देख पा रहे हैं कि मेरा जो आइटम है वो अभी फ़िलहाल पटना रिसीव है, पटना में रिसीव हो गया है, ठीक है। यहाँ पे फ्रेंड्स हम बता दें कि यहाँ पे सबसे पहले मेरा जो पटना से ही चलकर यहाँ पे वैशाली आया था, ठीक है। वैशाली के बाद फिर से हमें पटना के लिए भेज दिया गया है और उसके बाद फिर मेरा पिन कोड पे जो कि एरिया पिन कोड है उस पर मेरा डिलीवर होगा। तो अभी एक दो दिन लगेंगे। जो हमने ऑर्डर किया था एक तारीख को, आज फ्रेंड्स आपका छः तारीख है जो कि छः दिन हो गया है, लगभग हमें दो से तीन दिन में रिसीव हो जाएंगे, यानी कि आपको आठ दिन के अंदर में रिसीव हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको पोस्ट ऑफिस से ट्रैक भी कर लेना है। तो इस वीडियो में आपने सभी कुछ को समझ लिया होगा बारीकी से। अगर अभी भी कोई दिक्कत आता होगा तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, या फिर आपको यहाँ पे जो कि An Helping के वेबसाइट पे आप यहाँ पे आकर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।